Hello my friends, Glossy Portico सर्व सम्पूर्ण चैनल में आप सभी का हार्दिक स्वागत है। हरे कृष्णा। तो ये है हमारे घर का न्यू मेंबर, झाड़ू पोछा लगाने की मशीन, मॉपिंग की मशीन, स्वीपिंग की मशीन। तो इससे हमारा काम काफ़ी आसान हो गया है और इस वीडियो में मॉर्निंग रूटीन दिखा रही हूँ। तो मॉर्निंग में हम इसे शेड्यूल कर देते हैं और ये पूरे घर में घूम के झाड़ू पोछा करके, ये इसका चार्जिंग स्टेशन है, वहाँ पर जा कर के अपने आप सारा डस्ट रिलीज़ कर देता है और चार्ज होने लगता है। तो ये हमारे घर में न्यू एडिशन है जिसकी वजह से काम काफ़ी आसान हो गया है, सिंपल हो गया है। और आप देख भी सकते हैं कितनी शाइन आ गई है घर के फ्लोर में। और मॉर्निंग होते ही हम बालकनी में एक बार पौधों को देखने जाते हैं। मैं स्पेशली फूलों को देखने जाती हूँ कि आज मेरे टेरेस गार्डन में कितने सारे फ्लावर्स हैं और ये सारे फ्लावर्स हम भगवान की पूजा में यूज़ करते हैं। तो शंख पुष्प है, वाइट है, ब्लू है, हिबिस्कस है, गुड़हल का, और ये वाइट वाले फूल हैं। तो ऐसे बहुत सारे फूल हैं, वो मैं शो कर देती हूँ, फिर हम हमारा आगे का रूटीन देखेंगे। तो सुबह छोटे मोटे काम होते हैं, थोड़ा रिलैक्स भी करना होता है और साथ ही साथ मॉर्निंग में टाइम से सारा काम करना होता है। हम आ गए हैं ड्राई बालकनी में। तो ड्राई बालकनी में यहाँ है डिश वॉशर, बर्तन भी रात में लगा दिए थे और बर्तन आराम से धुल के सूख जाते हैं इसी में। और आप देख सकते हैं कि कितनी शाइन आ गई है। इसमें तीन शेल्फ है और मैं क्या करती हूँ, नीचे वाले शेल्फ में भी कुछ बड़े बड़े बर्तन और सेकंड शेल्फ में इसमें ग्लासेस, कप और चाय वाय के बर्तन रहते हैं और इधर सारे कटलरी के रहते हैं, स्पून्स, कटोरियाँ, स्पैचुलाज, ये सारे कुछ। तो ये सब भी रात में लगा के सो जाती हूँ और ये सुबह अच्छे से क्लीन हो जाते हैं। तो बर्तन भी हो गया, झाड़ू पोछा भी हो गया, साथ ही साथ मेरे कपड़े भी धुल गए हैं। सुबह उठते ही कपड़े लगा देती हूँ, वो भी धुल गए हैं। तो ये तीनों काम अच्छे से हो जाते हैं और मेन डोर पे मैं खुद से झाड़ू पोछा कर लेती हूँ। तो मेन डोर पे झाड़ू पोछा होगा, उसके बाद स्नान होगा, उसके बाद रंगोली बनेगी, मेन डोर को अच्छे से थोड़ा सजाएंगे। और किचन को भी मैंने ऊपर से ये जो शेल्फ्स है, कैबिनेट्स है, वो थोड़े गंदे हो जाते हैं, तो इसे भी फर्नीचर क्लीनर से स्प्रे करके अच्छे से वाइप कर लिया ताकि कुछ भी दाग धब्बे ना दिखे। तो रोज़ एक छोटा सा काम करने से क्या होता है, घर पूरा साफ़ होता है। एक दिन तो पॉसिबल नहीं है कि सारे काम एक ही दिन में किए जा सके, बट थोड़ा थोड़ा हम डिवाइड कर लेंगे कि मंडे को कुछ कर लेते हैं, ट्यूसडे को कुछ कर लेते हैं। ऐसे सात दिन में थोड़े थोड़े काम करके हमारा घर पूरा व्यवस्थित हो जाता है। तो झाड़ू पोछा भी लग गया है, आपको पहले ही बताया था, तो ये सारी चीज़ें हो गई है। अब मैंने स्नान कर लिया है और इसके बाद मैं मुख्य द्वार पर रंगोली बनाने आई हूँ। मैंने बोला है डेली रंगोली बनाने में समय लगता है, इसलिए मैं ये स्टेंसिल से बना लेती हूँ। तो ये रंगोली पाउडर है, वाइट वाइट ही मोस्टली यूज़ करती हूँ। और आप देख सकते हैं कि ऐसे मैंने स्प्रिंकल कर दिया है इस पर और इसको हम हटा लेंगे और रंगोली हमारी रेडी हो जाएगी। और इसमें फाइव मिनट्स भी नहीं लगते हैं। मुश्किल से फोर मिनट्स, थ्री मिनट्स। हाँ आप स्टार्ट कर रहे हैं, आपको प्रैक्टिस नहीं है तो आपको दस पंद्रह मिनट लग सकते हैं, बट मुझे तो फोर फाइव मिनट्स में ये हो जाते हैं। और ये चौखट है हमारी, चौखट भी प्लेन नहीं रहनी है तो वहाँ पर भी छोटी सी रंगोली बना दी है और सिर्फ प्लेन वाइट की मैं नहीं रखती हूँ तो छोटे छोटे बूंदे डाल दूँगी रेड कलर के। तो आप देख सकते हैं कितना प्यारा लगा, लग रहा है मुख्य द्वार। इधर भी झाड़ू पोछा मैंने पहले ही कर लिया था। और यहाँ से लिविंग रूम स्टार्ट होता है और लिविंग रूम की माय गॉड फ्लोर की आप शाइन देखिए, हमारे मिस्टर रोबो ने कितना अच्छा क्लीन कर दिया है। तो छोटी सी इन्वेस्टमेंट है, उससे काम बहुत आसान हो जाता है। ये सारे फ्लावर्स गार्डन के फ्लावर्स है जो मैंने मॉर्निंग में आप सभी के समक्ष शो किया था। पूजा भी हो गई है, धूप दीपक सब कुछ प्रज्वलित हो गया है। और हमारे लड्डू बाबू भी बहुत खूबसूरत लग रहे हैं, पिंक ड्रेस में, पिंक माला पहने हुए और पिंक इयररिंग्स है और इनकी चांदी की मुकुट है। ये आप सभी को तो पहले से पता ही होगा, डेली यही लगता है। तो इनकी स्माइल तो बनी रहती है। और हमारी प्यारी राधा रानी है और राधा रानी को आप देख सकते हैं कि एकदम येलो ग्रीन रेड के कॉम्बिनेशन में मंद मंद मुस्कारी है, बहुत सुंदर लग रही है। और इनके कंगन, इनके बाकी जो भी एसेसरीज़ है, श्रृंगार है, इसके वजह से बहुत प्यारे लगते हैं। तो लड्डू बाबू की ये बांसुरी भी आपने पहले देखी होगी, मयूर बना हुआ है, इसमें छोटे छोटे घुंघरू लगे हुए हैं, बहुत प्यारे लगते हैं। साथ ही साथ यहाँ पे गणपति, लक्ष्मी जी, सरस्वती मैया का भी पूजन हो गया है, हमारे भोले बाबा का भी स्नान हो गया है, पूजन हो गया है, पुष्प अर्पित हो गए हैं और सभी देव, देवी देवताओं का भी पूजन हो गया है, पुष्प अर्पित हो गए हैं। मैंने पहले ही बोला था कि डेली मैं पोशाक चेंज नहीं करती, कभी-कभी कर देती हूँ। तो राधा कृष्ण जी की तो पोशाक अभी चेंज हुई है, आप देख चुके होंगे शॉर्ट्स में, बहुत सारे शॉर्ट्स मैंने अपलोड किए हैं और बाकी देवी देवताओं के भी वीक में एक बार धीरे-धीरे कर देती हूँ। तो ये रही हमारी प्यारी राधिका रानी और ये रहे हमारे सावरे सरकार मुरली मनोहर, जो बहुत ही प्यारे हैं और इतने मासूम लगते हैं ना कि मन करता है बस देखते रहो। मंदिर की लाइटिंग मैंने चेंज की है, जिसके वजह से थोड़ा सा वीडियो कैप्चर नहीं हो पाता है। और उसके वजह से ये लाइनिंग आ रही है, बट मैं ट्राई करूँगी कि उसको ठीक किया जा सके या फिर थोड़ा सा कैमरा नीचे करूँगी तो अच्छे से वीडियोस आ जाएँगी। हमारे जगन्नाथ जी हैं, सुभद्रा जी हैं और बलराम जी है। तो सभी का पूजन हो गया है, सभी से हमने आशीर्वाद ले लिया है। ये चांदी का छत्र मैंने मंदिर के सामने लगा दिया है। पहले ये अंदर था तो वो उतना दिखता नहीं था और गंदा भी बहुत हो जाता था, तो मैंने सामने ही लगा दिया है। तो यही है मेरी छोटी सी मॉर्निंग रूटीन। I hope आपको अच्छी लगी होगी। और बहुत लोग मुझसे रिक्वेस्ट कर रहे थे कि आप डेली का पूजा विधि बताइए, तो मैं जैसे पूजा करती हूँ वो विधि तो चैनल पे पुराने वीडियोस में अपलोडेड है, बट मैं जैसे करती हूँ ज़रूरी नहीं है कि आप सभी को वही करना है या मैं हर चीज़ सही कर रही हूँ। मैं जितना पॉसिबल हो पाता है वैसे ही करती हूँ। आपके पास ज़्यादा समय है, ज़्यादा सामर्थ्य है, श्रद्धा भक्ति के साथ आराम से जैसे हो पाता है आप वैसे कीजिए। वैसे बहुत सारे आचार्य के, गुरुओं के वीडियो अपलोडेड है चैनल्स पे, आप उनका हेल्प लीजिए। उससे क्या होगा, आपको सटीक जानकारी मिलेगी, सही जानकारी मिलेगी। जो लोग व्लॉग्स बनाते हैं या श्रृंगार दर्शन कराते हैं, ज़रूरी नहीं है कि हर चीज़ हम लोग परफेक्टली करें, पर जितना हो पाता है उतना हम लोग भी कोशिश करते हैं। तो यही रही मेरी छोटी सी रूटीन हमारे लड्डू बाबू, कानू बाबू का और समस्त देवी देवताओं का। मंदिर का क्लीनिंग, घर की क्लीनिंग का सबसे विशेष ध्यान दे। धूल, मिट्टी, जाले, गंदगी, कीड़े मकोड़े कुछ भी नहीं होने चाहिए मंदिर के आसपास। और आपके घर का, हमारे घर का सबसे सुंदर स्थान होना चाहिए हमारे ठाकुर जी का घर, हमारे ठाकुर जी का दरबार। इसी के साथ मैं विदा लेती हूँ। मिलते हैं नेक्स्ट प्यारे से वीडियो में। हरे कृष्णा।